भारतीय जनता पार्टी सरकार सवालों के जवाब नहीं देगी, जनता के सामान्य सवालों का जवाब नहीं देगी। न कोई ताकत, न कोई अदावत, और चाहे पूरा सिस्टम ही क्यों ना चाहे, तेरे बोल पर अंकुश नहीं डाल सकते। बोल कि लब आजाद हैं तेरे। पत्रकार अगर उनसे सीधा और सरल सवाल भी करेगा तो उनसे कहा जाएगा बहस मत करो, उनसे कहा जाएगा हम दृढ़ता से आपके सवाल का जवाब नहीं देंगे। और आप जानते हैं ये सब कौन कर रहा है? देश के गृह मंत्री अमित शाह। और सबसे बड़ी बात, राहुल गांधी के खिलाफ लगातार गालियाँ दी जा रही हैं, उनका अपमान किया जा रहा है। मगर अगर बात वहीं तक सीमित होती तो बात समझ आती। अब राहुल गांधी के खिलाफ भाजपा के नेता आए दिन हिंसक बयान दे रहे हैं, उनके खिलाफ हिंसा बढ़ाने को लेकर बयान दे रहे हैं। और जब गृह मंत्री अमित शाह को इस बारे में सवाल पूछा जाता है तो वो उस सवाल को भी टाल जाते हैं। राहुल गांधी उनके लिए अहम नहीं है। हालाँकि राहुल गांधी नेता विपक्ष हैं और उनकी सुरक्षा की जिम्मेदारी भी इसी सरकार की है। मगर देखिएगा, मणिपुर जो पिछले डेढ़ साल से जल रहा है, उस पर देश के गृह मंत्री अमित शाह के तेवर। जी हां, अमित शाह जो महाराष्ट्र जा सकते हैं भाजपा गठबंधन के संकट के समाधान के लिए, मगर जब मणिपुर पे इनसे सवाल पूछा जाता है कि प्रधानमंत्री मणिपुर कब जाएँगे, तो पहले तो वो कहते हैं कि आपको बता दिया जाएगा, और जब पत्रकार फिर सवाल पूछता है तो अमित शाह कहते हैं यह बहस करने की जगह नहीं है। देखिए क्या हुआ था।
ऐसा कुछ है कि प्राइम मिनिस्टर मोदी जी मणिपुर विजिट करेंगे? और सेकंड चीफ मिनिस्टर अभी भी कंटिन्यू कर रहे हैं।
नहीं, आएगा तो आएगा तो अपने आप आपके पास सूचना आ जाएगी।
सर, चीफ मिनिस्टर अभी भी कंटिन्यू कर रहे हैं इतना वायलेंस के बाद भी, ये कुछ प्लान है करने का मणिपुर का चीफ मिनिस्टर?
चलिए आप स, ऐसा है, आप सवाल कर सकते हैं, बहस नहीं कर सकते।
सौ दिन पूरे हुए हैं भाजपा सरकार के दोस्तों, और तेवर देखिए, यह बहस करने की जगह नहीं है। और कल एक बार नहीं कई बार ऐसा हुआ जब अमित शाह से सवाल पूछे गए और अमित शाह के पास जवाब नहीं थे, उल्टा उनके तेवर जो थे वो खासे उग्र थे। उनसे यह भी पूछा गया कि राहुल गांधी के बारे में आप ही के पार्टी के नेता सांसद ने आतंकवादी शब्द का इस्तेमाल किया था, रवनीत बिट्टू। अमित शाह कहते हैं यहां पर राजनीति की चर्चा नहीं की जाएगी, और जब पत्रकार फिर पूछता है तो वो गुस्से में कहते हैं मैं इस सवाल का जवाब दृढ़ता से नहीं दूँगा। सुनिए उन्होंने क्या कहा था।
केंद्रीय मंत्री रवनीत बिट्टू जी ने प्रतिपक्ष के नेता राहुल गांधी को आतंक कहा।
चलिए हो गया भैया, आप पॉलिटिकल सवाल की दिशा में न जाइए, मैं दृढ़ता से नहीं जवाब दूँगा।
बार बार कहना पड़े अच्छा नहीं लगता है।
मैं अमित शाह जी से पूछना चाहता हूं, अमित जी, इसमें दृढ़ता, साहस, शौर्य कहां से आ गया? आपके पार्टी के नेता लगातार राहुल गांधी के खिलाफ भीड़ खड़ी कर रहे हैं। रवनीत बिट्टू का बयान आपके सामने, सुनिए रवनीत बिट्टू ने क्या कहा था।
जो देश के दुश्मन जो बारूद, गोली हर टाइम मारने की कोशिश करते हैं, उड़ाने की कोशिश करते हैं जहाजों को, ट्रेन को, रोड को, जब वो लोग राहुल गांधी की सपोर्ट में आ गए, आप अंदाजा ला लीजिए राहुल गांधी खुद देश के नंबर वन टेररिस्ट, अगर किसी को मेरे ख्याल से किस पे इनाम होना चाहिए पकड़ने के लिए, या देश का सबसे बड़ा दुश्मन जो जिसको लाना चाहिए एजेंसीज को, वो आज राहुल गांधी है।
बात यहां नहीं रुकती है दोस्तों, ये तो रवनीत बिट्टू थे। अब सुनिए, उत्तर प्रदेश सरकार में मंत्री हैं रघुराज सिंह। उन्होंने न सिर्फ राहुल गांधी को आतंकवादी नंबर एक बताया, बल्कि उनके पूरे परिवार को और उनके बारे में आपत्तिजनक बात कही है। सुनिए रघुराज क्या कह रहे हैं।
राहुल गांधी इस देश का नंबर प्रथम आतंकवादी है, <laughs> क्योंकि वो इस देश को डिवाइड एंड रूल, अंग्रेज मर गए औलाद छोड़ गए, अंग्रेज मर गए औलाद छोड़ गए, तो इनका ना तो कोई धर्म है, ना ईसाई धर्म है। बाप थे मुस्लिम, बाबा थे मुस्लिम, बाप फिर क्रिश्चियन हो गए, क्रिश्चियन की से शादी करी, तो ना ये मुसलमान रहे, ना हिंदू रहे, ना क्रिश्चियन रहे, ना सिख हुए। ये तो ऐसी पांचवी जाति बन गई है। ये इनको किसी के साथ कोई सरोकार नहीं है, हिंदुस्तान से इनको कोई लेना देना नहीं है। हिंदुस्तान को लुटेरे के रूप में लूटने के लिए आए इटली से लोग, तो इसलिए ये नंबर एक आतंकवादी है।
अमित शाह इन सवालों के जवाब नहीं देंगे। मानो एक टूल किट थमा दिया है भाजपा के हाथों में और हर भाजपा का नेता इसी तरह से राहुल गांधी पर निशाना साध रहा है। आपकी स्क्रीन पर यह है एकनाथ शिंदे शिवसेना फैक्शन के विधायक संजय गायकवाड़। मैं आपको बतलाना चाहता हूं यह क्या कह रहे हैं आपकी स्क्रीन पर। कांग्रेस के नेता राहुल गांधी ने विदेश में जाकर मेरे देश का आरक्षण खत्म करना है, इस तरह का जो बयान दिया है, मतलब कांग्रेस का असली चेहरा सामने आ गया है। लोकसभा चुनाव में झूठ बोलकर कि संविधान खतरे में है, वोट लिया और आज वो आरक्षण खत्म करने की भाषा बोल रहे हैं। मतलब 100% उनको आदिवासी का, पिछड़ों का, सबका आरक्षण खत्म करना है। इस राहुल गांधी ने ये जो शब्द बोले हैं, मेरी अपील है कि जो राहुल गांधी की जीभ काटेगा उसको मैं 11 लाख रुपए का इनाम दूंगा। जीभ काटने पर 11 लाख रुपए का इनाम। बुल्ढाना पुलिस के सामने कांग्रेस के नेता पहुंचते हैं, प्रदर्शन करते हैं, तब जाकर बुल्ढाना पुलिस एफआईआर दर्ज करती है। मगर जब मैं टूल किट शब्द का इस्तेमाल कर रहा हूं तो क्या मैं गलत शब्द का इस्तेमाल कर रहा हूं दोस्तों?
बताइए। लगातार एक के बाद एक भाजपा का नेता इस तरह के भड़काऊ बयान दे रहा है। आपको याद होगा तरविंदर सिंह मारवा, पूर्व विधायक भाजपा, उनका बयान था, राहुल गांधी जो हाल तुम्हारी दादी का हुआ था वही हाल तुम्हारा कर दिया जाएगा। ये पार्टी के नेता हैं, ये पार्टी के सदस्य हैं, एक के बाद एक ये लोग इस तरह के बयानात दे रहे हैं, इनकी जुबान पर कोई लगाम नहीं। और जब सवाल पूछा जाता है तो आपने देखा अमित शाह किस तरह का बर्ताव करते हैं। और दूसरी तरफ इत्तेफाकन प्रधानमंत्री का जन्मदिन था, 100 दिन भी पूरे हो रहे थे और प्रधानमंत्री का जन्मदिन भी था, और प्रधानमंत्री से कोई सवाल नहीं पूछा गया। मीडिया ने किस तरह की कवरेज की मैं आपको बतलाना चाहता हूं, मगर मैं आपके सामने एक बात रखना चाहता हूं। एक तरफ राहुल गांधी के खिलाफ भीड़ खड़ी की जा रही है, हिंसक बयान दिए जा रहे हैं, और दूसरी तरफ प्रधानमंत्री कहते हैं मेरा मजाक बनाया जा रहा है। प्रधानमंत्री, आपको यह विक्टिम कार्ड खेलना छोड़ना पड़ेगा। आप अपनी तुलना राहुल गांधी से नहीं कर सकते हैं। आप ही के पार्टी के नेता उनसे जान से मारने की धमकी दे रहे हैं, खुलकर कह रहे हैं, उन्हें आतंकवादी बता रहे हैं। अगर आपके बारे में कभी भी कोई शब्द कहता है तो सीधे पुलिस उन्हें गिरफ्तार कर लेती है। रवनीत बिट्टू के खिलाफ कोई कार्रवाई होगी? तरविंदर मारवा के खिलाफ कोई कार्रवाई होगी? एकनाथ शिंदे के जो विधायक हैं उनके खिलाफ कोई कार्रवाई होगी? ये सवालात हैं प्रधानमंत्री, आप बच नहीं सकते हैं। प्रधानमंत्री क्या कह रहे थे? मेरा मजाक उड़ाया जा रहा है, खुद सुनिए।
और आपने देखा होगा पिछले सौ दिन में न जाने कैसी कैसी बातें होने लगी। इस दौरान मेरा मजाक उड़ाने लगे, मोदी का मखौल उड़ाने लगे, भांति भांति के तर्क वितर्क बताते रहे, मजा लेते थे। और लोग भी हैरान थे कि मोदी क्या कर रहा है, क्यों चुप है, इतनी मजाक हो रही है, इतना अपमान हो रहा है। लेकिन मेरे गुजरात के भाइयों बहनों, ये सरदार पटेल की भूमि से पैदा हुआ बेटा है।
नहीं प्रधानमंत्री, आपका मजाक बिल्कुल नहीं बनाया जा रहा है, आपका तो महिमा मंडन किया जा रहा है। मैं आपको बतलाना चाहता हूं कल एनडीटीवी ने क्या खबर की थी आपकी स्क्रीन पर।
ये एनडीटीवी इंडिया की जुबान है। एक जमाने में यह चैनल सत्ता से सवाल किया करता था। अगर इस तरह की कोई खबर आती थी तो उस पर तंज कसा करता था। अब देखिए क्या हालत हो गई है। खबर क्या है मैं आपको बताता हूं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की यह तस्वीर वायरल हो रही है जिसमें प्रधानमंत्री को विश्वकर्मा के तौर पर पेश किया गया है। खबर क्या कह रही है? प्रधानमंत्री मोदी आधुनिक भारत के विश्वकर्मा हैं। आज विश्वकर्मा पूजा भी है और प्रधानमंत्री मोदी का जन्मदिन भी, इसलिए पटना के वेद स्कूल में BJP कार्यकर्ताओं ने प्रधानमंत्री मोदी की तस्वीर को भगवान विश्वकर्मा के रूप में बनाया और दूध से अभिषेक भी किया। कार्यकर्ताओं ने बताया कि प्रधानमंत्री मोदी आधुनिक भारत के विश्वकर्मा हैं और देश का पूरी दुनिया में नाम बढ़ाया है। जाहिर सी बात है दोस्तों, इस पर कांग्रेस ने उग्र तेवर अपनाए हैं। कांग्रेस की नेता सुप्रिया श्रीनेत ने इस पर क्या बयान दिया आपके स्क्रीन पर। सुप्रिया कहती हैं, हिंदू धर्म में मान्यता है कि ब्रह्मा जी ने सृष्टि की संरचना की, जिसके बाद उसे सजाने संवारने का काम भगवान विश्वकर्मा जी ने किया। उनका यह तिरस्कार, हमारे भगवान, हमारी श्रद्धा, हमारी आस्था के साथ इस तरह का भद्दा भौंडा खिलवाड़ करने वाले अंधभक्त हिंदू तो नहीं हो सकते, ढोंगी हैं। प्रधानमंत्री आप बताइए ना, आपका मजाक कौन बना रहा है? राहुल गांधी बना रहे हैं या इस तरह के भाजपा के कार्यकर्ता जो आपको विश्वकर्मा के तौर पर पेश कर रहे हैं? बात यहां नहीं रुकती है दोस्तों, मैं आपको बतलाना चाहता हूं पिछले दो तीन सालों में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्मदिन पर क्या किया जा रहा था। यहां पर मैं एनडीटीवी का जिक्र फिर करना चाहूंगा दोस्तों। एक जमाने में सत्ता से सवाल पूछने वाला, मगर अब देखिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्मदिन पर इन्होंने प्रधानमंत्री की किस तरह से बढ़ाई की। ये देखिए पहली खबर, प्रधानमंत्री की इस तस्वीर के साथ जिम में है प्रधानमंत्री। प्रधानमंत्री की फिटनेस का क्या राज है, लीजिए पूरी जानकारी, एनडीटीवी बता रहा है। योग, सूर्य नमस्कार, प्राणायाम और योगासन, उसके बाद walk, healthy breakfast, pure veg diet, गुनगुना पानी, उपवास। ये देखिए एनडीटीवी की हालत। सौ दिन पूरे हुए हैं, प्रधानमंत्री से कुछ तीखे सवाल पूछे जाने चाहिए थे, मगर यहां पर प्रधानमंत्री विक्टिम कार्ड खेल रहे हैं और मीडिया किस तरह का मजाक कर रहा है आपके सामने देखिए। न्यूज 24 की दो साल पुरानी क्लिप है दोस्तों, इसमें प्रधानमंत्री यहां पर जिम में दिखाई दे रहे हैं। आप खुद बताइए दोस्तों, आप में से जो लोग जिम जाते हैं, कोई इस तरह से एक्सरसाइज करता है? देखिए क्या कर रहे हैं प्रधानमंत्री।
ये देखिए, आप दुर्लभ तस्वीर आप देख रहे हैं, फिट इंडिया की मिसाल, व्यायाम करने की ये मशीन, जो शरीर को फिट करती है, तंदुरुस्त करती है, उपयोग करके माननीय प्रधानमंत्री महोदय।
कहने को ये दो साल पुरानी तस्वीर है, मगर मीडिया अब भी कह रहा है कि प्रधानमंत्री की फिटनेस का राज, मानो फिटनेस को लेकर, सेहत को लेकर प्रधानमंत्री एक आदर्श हैं। आदर्श होंगे भी, मगर क्या यह मीडिया का काम है? और मैं आपको बताता हूं मीडिया और किस तरह के सवाल कर रहा है। आपकी स्क्रीन पर यह एक पापा की परी हैं, इन्होंने प्रधानमंत्री को क्या संदेश दिया है सुनिए। इत्तेफाकन ये वही हैं जिन्होंने प्रधानमंत्री से इंटरव्यू किया था और पूछा था कि आप कौन सी टॉनिक खाते हैं। इन्होंने जन्मदिन को लेकर प्रधानमंत्री को कैसे बधाई दी है, गौर कीजिए एक एक शब्द पर। सालगिरह की खूब सारी मुबारकबाद नरेंद्र मोदी जी। कायदे से तो जन्मदिन के दिन तोहफा दिया जाता है, लेकिन मैं आपके चौहत्तरवें जन्मदिन पर तोहफा मांग रही हूं। देश के बढ़ते कदमों को विकसित भारत वाली उस मंजिल तक पहुंचा कर ही मानेंगे, उससे कम कुछ नहीं। आप स्वस्थ रहें, मुस्कुराते रहें, बुलंद रहें, आमीन। मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं दोस्तों, हर तरफ पत्रकार इस तरह की चाटुकारिता क्यों कर रहे हैं? हुँ? और फिर प्रधानमंत्री कहते हैं मेरा मजाक बनाया जाता है। बताइए, आपका मजाक आपके भाजपा के वो कार्यकर्ता उड़ा रहे हैं जो आपको विश्वकर्मा के तौर पर पेश करते हैं, हिंदू मान्यताओं का अपमान भी करते हैं, या फिर इस तरह के पत्रकार या एनडीटीवी जैसे चैनल्स जो इस तरह की खबरें कर रहे हैं। आपको अगर विश्वकर्मा के तौर पर पेश किया जा रहा है तो मीडिया का एक कर्तव्य बनता है कि इस पर एक क्रिटिक करे, सवाल करे तथ्यों के आधार पर। और फिर भी आप विक्टिम कार्ड खेलते हैं कि हर कोई आपको गाली दे रहा है। प्रधानमंत्री, आपको सवालों के जवाब देने पड़ेंगे। अब आप चौहत्तर साल के हो गए हैं, तीसरी बार प्रधानमंत्री बने हैं, यह ऐतिहासिक है। मगर अब भी आप देश की जनता को यही बतलाना चाहते हैं कि हर कोई आपका मजाक बना रहा है। यह अब नहीं चलेगा प्रधानमंत्री, आपको मणिपुर जाना होगा। देश के गृहमंत्री सवाल को नहीं टाल सकते हैं और फिर यह नहीं कह सकते कि बहस मत करो। आपके नेता प्रतिपक्ष के खिलाफ कोई और नहीं, भाजपा के नेता भीड़ खड़ी कर रहे हैं। इन सवालों के जवाब दिए जाएंगे और इनसे नहीं बचा जा सकता प्रधानमंत्री। यही स्वस्थ लोकतंत्र की परंपरा है। और एक बार फिर आपको जन्मदिन की हार्दिक मुबारकबाद, यही कहा जाए happy belated birthday prime minister Modi. Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।